मलाई से घी निकालने की झटपट विधि। नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को मलाई से घी कैसे बनाते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगी। ये देखिए, मैंने थोड़ा थोड़ा कर कर मलाई को जमा किया था और इसे मैंने फ्रीज़र में रखा था। ये देखिए, और कढ़ाई हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है और अब मैं इसमें मलाई को डालूंगी। दोस्तों, मलाई को यदि आप फ्रीज़र में रखते हैं तो काफ़ी दिनों तक मलाई हमारा बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। ये देखिए, और अब धीरे-धीरे पिघलना ये शुरू हो जाएगा। ये देखिए, पाँच से सात मिनट हो चुका है और थोड़ा-थोड़ा घी ऊपर आ रहा है। इसे दस से बारह मिनट अभी हमें और पकाना होगा। ये देखिए, दस से बारह मिनट हो चुका है और इसे भी तब तक पकाना है जब तक कि इसके ऊपर पूरा झाग ना आ जाए। इसे लगातार चलाते रहना है। ये देखिए, पूरा झाग ऊपर आ चुका है। घी हमारा बनकर तैयार है। अब मैं कढ़ाई को चूल्हे से नीचे उतार लूँगी और झाग जब थोड़ा नीचे बैठ जाएगा तब मैं इसे छन्नी की सहायता से छान लूँगी। ये देखिए, थोड़ा बहुत झाग रह गया है। ये देखिए, इसे मैं छान लूँगी। घी हमारा बिल्कुल अलग हो चुका है और ये जो मलाई का जला हुआ है वो भी बिल्कुल अलग हो चुका है। ये देखिए, घी को देखिए कितना अच्छा घी हमारा निकला है। ये देखिए, अभी कुछ लाल दिख रहा है, लेकिन जब ठंडा होगा तो बिल्कुल दानेदार और पीला हो जाएगा, हल्का पीला। और ये जो हमारा घी का मलाई का जो जला हुआ है, जिसे जरौना भी कहते हैं, इसका भी बहुत तरह का व्यंजन बनता है, जिसे मैं अगले वीडियो में आपको बहुत सारा व्यंजन बनाना सिखाऊंगी, क्योंकि इसमें घी का अंश बहुत ज़्यादा रहता है। ये देखिए, घी जो है अब ठंडा लगभग हो चुका है और अब मैं इसे एक जार में रख दूँगी और फिर से मैं पतले कपड़े से इसे छान लूँगी।
मैं घी को इस तरीके से देखिए मैं छान लूँगी।
ये देखिए, घी ठंडा हो चुका है और कितना अच्छा दानेदार हमारा घी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching my video.